हेलो प्यारे विद्यार्थियों, Sama Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। I hope कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात कर रहे हैं Formative_Assessment 15 के बारे में, यानी जो अपना एंडिंग पेज है उसका अपन Formative_Assessment 15 कर रहे हैं। जानेंगे इनके आंसर को किस तरीके से अपनी वर्कबुक में फिल करना है। उससे पहले आपको चैनल सब्सक्राइब जरूर करना है, तो उसे पहले करें और आगे बढ़ते हैं। We use this to keep our body cool in summer, यानी हम किस चीज़ का प्रयोग करके यानी अपने शरीर को ठंडा रख सकते हैं। जैसे टी है, सॉरी बटर मिल्क है, टी है, समोसा है, फ्लोर है, तो अपन बटर मिल्क यानी जो छाछ होती है उसको पीकर अपने शरीर को ठंडा कर सकते हैं। Tick right the correct word to complete the sentence I want to send him a from my computer. तो I want to send यानी हम भेज सकते हैं, हिम ए क्या भेज सकते हैं कंप्यूटर से, मेल भेज सकते हैं। तो मेल की spelling M A I L, mail. Next है tick right the correct pronoun for the given sentence we made a little house. We made है तो वी, वी के लिए प्रोनाउन अपना कौन सा यूज करते हैं, आवर सेल्व्स। तो we made our selves a little house, यानी वो कहता है हमने खुद ने बनाया है। Tick right the correct antonym to complete the sentence Akram wanted to reach the function early but he reached, यानी अर्ली है, अर्ली का अपने को एंटोनिम बताना है, तो अर्ली का एंटोनिम क्या हो जाएगा, लेट, यानी जल्दी, जल्दी का लेट। नेक्स्ट है read the given passage and answer the following question six to nine. Pramila had a dream last night, she was flying in the sky and suddenly, यानी प्रमीला ने एक सपना देखा था last night, she was flying in the sky, वो आसमान में उड़ रही थी, एंड सडनली अचानक ही everything started talking to her, और आसमान में यानी उसने बातें करनी शुरू कर दी। She flew over the tree and the tree said, और ट्री से कहती है are you here to cut me, क्या are you here to cut me, क्या मैं तुम्हें काट सकती हूँ, go away. She sat at the river bank, फिर वो नदी के पास जाती है, and the river said, river कहती है please don't throw garbage in me, यानी मेरे के अंदर क्या नहीं डालना चाहिए, कचरा नहीं डालना चाहिए। Throw it in the dustbin, यानी कचरा किस में डालना चाहिए, डस्टबिन में। She flew in the sky again and the air was too fresh and cool, और फिर हवा से बातें करती है कि आपको हमेशा ठंडी और फ्रेश ताज़ा चलनी चाहिए। She hear the air saying, और उसने कहा these factories make me ill, यानी जो फैक्ट्रियाँ हैं वो क्या मेरे को क्या कर देती है, बीमार कर देती है। They should not pollute me, यानी ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं करना चाहिए। प्रमीला वोक अप, प्रमीला जगती है from the dream thinking about the trees, air and the river, यानी उसको जो सपने में आए थे पेड़ है, हवा है, रिवर है। She went to her mother, वह अपनी मदर के पास जाती है। Said she will take care of the earth from the now onwards, अब अपनी माता से कहती है कि हमें इसकी देखभाल करनी चाहिए। अब देखो आंसर इसके, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है who are the characters in the story, इस स्टोरी का करेक्टर कौन है, तो प्रमीला, यहाँ पर लिखना है प्रमीला। फिर ऐसे next what do you think, तुम क्या सोचते हो will happen यदि if we thrown the garbage in the river, अगर तुम गार्बेज यानी रिवर नदी में डालोगे तो क्या होगा, तो वाटर पॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट है if the animals, यदि एनिमल्स could talk, अगर जो जानवर है वो बातचीत करते, what do What would they say, वे क्या कहते? थिंक एंड राइट, तुम सोचो और लिखो। If the animals could talk, यदि वो बोल सकते, to them see they have any kind of problem, any kind दूसरी किसी भी समस्या को देख सकते। If they have problem they solve it, तो उसे क्या करते, यानी सॉल्व करने की, सॉल्व कर, करते उसको, कोई भी समस्या होती। नेक्स्ट है where would you go if you could fly. Where would you go यानी तुम कहाँ जाओगे यदि तुम उड़ सकते हो, तो कहाँ जाओगे बताओ। I want to travel around the earth, मैं पूरी पृथ्वी का क्या करूँगा, चक्कर लगाऊंगा, यानी उसको देखूंगा। इस तरीके से इसको कंप्लीट करना है। आई होप कि आपको असेसमेंट 15 जो अपना अंतिम है वो अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.